aloe vera, घृत कुमारी, ग्वारपाठा, चित्रा कुमारी इत्यादि वानस्पतिक नामों से इसे जाना जाता है। दोस्तों, aloe vera की लगभग 300 से अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं, जिनमें से दो सौ पचासी प्रजातियों में 0 से 15 परसेंट तक ही औषधि गुण होते हैं, जिनमें से 11 प्रजातियां ऐसी होती हैं जो किसी काम की नहीं होती हैं। लगभग चार प्रजातियां ऐसी होती हैं जिनमें 90 से 100 प्रतिशत तक औषधि गुण होते हैं। इनमें सबसे बेस्ट प्रजाति होती है बारबाडेंसिस मिलर प्रजाति और ये सबसे उत्तम कोटि की aloe vera की प्रजाति मानी जाती है। दोस्तों, मेरा नाम है प्रकाश वीर और आज मैं बात करूंगा aloe vera बारबाडेंसिस मिलर प्रजाति के बारे में कि ये किन किन चीज़ों में फ़ायदेमंद है, इसका प्रयोग हमें किस प्रकार करना चाहिए। तो दोस्तों, IMC company aloe vera juice जो आपको देती है वो होता है बारबाडेंसिस मिलर प्रजाति। तो वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे तो बगल में जो बेल आइकन लगेगा उसको भी हिट करेंगे तो फ्यूचर में जो भी वीडियोस आएंगे उनके नोटिफिकेशन रेगुलर आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे aloevera juice के बारे में कि aloevera juice के कौन-कौन से फ़ायदे होते हैं। आज हम 10 पॉइंट्स में बात करेंगे कि aloevera juice के 10 पॉइंट्स में किस किस चीज़ में हमें फ़ायदेमंद होते हैं। तो दोस्तों, aloe vera जो जूस होता है वो जो 200 से अधिक औषधि तत्व इसमें पाए जाते हैं। बात करें तो इसमें लगभग एमिनो एसिड्स, 75 तरह के पोषक तत्व, एक्टिव एंजाइम्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं, calcium, zinc, copper, iron, sodium, magnesium, सभी तरह के तत्व इसमें पाए जाते हैं। तो बात करते हैं किन किन चीज़ों में फ़ायदेमंद है। तो फर्स्ट एक पॉइंट हम बात करें तो aloe vera को जो सबसे पहली चीज़ है माना जाता है कि यह उत्तम प्रकार का एक बैक्टीरिया नाशक है, यानी कि बैक्टीरिया को ख़त्म करता है। सेकंड चीज़ बात करें तो aloe vera हमारे इंटरनली भाग में जो दर्द वाली प्रॉब्लम होती है, तेज़ी से अक्सर दर्द होते हैं, उसके निवारण के लिए काम आता है। सेकंड चीज़ बात करें, aloe vera में मौजूद सेफोनिन जो होता है वो आहार नलिका की गंदगी की सफाई करता है और ये इंटरनली उसको क्लीन करता है। पेट में तमाम तरह के संचित हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, पेप्सिन एंजाइम, इन सारी चीज़ों के प्रभाव में हमारा रहता है तो ये उनको ख़त्म करता है और पेट से gastric, gastric ulcer, colitis, irritable bowel syndrome, इस तरह के जो भी वायु विकार वगैरह होते हैं उनको भी ख़त्म करने में ये सहायक है। aloevera juice एक अच्छा डिटॉक्सिफिकेशन का साधन माना जाता है कि अगर इसको हम पियेंगे तो हमारे डिटॉक्सिफिकेशन होगा, यानी कि जो भी गंदगी होगी शरीर की वो निकलती रहेगी। प्रदूषण, जंक फूड, तमाम तरह की लाइफ स्टाइल जो हमारी है, कुछ गंदी हरकतें जैसे स्मोकिंग है, ड्रिंकिंग है जो लोग करते हैं, तो जिससे क्या होता है हमारी बॉडी में बहुत सारे विषैले तत्व हो जाते हैं। तो aloevera juice के सेवन से यह सारे विषैले तत्व हमारे शरीर से ख़त्म हो जाते हैं। नेक्स्ट अगेन हम बात करें तो aloe vera के सेवन से खून में सफ़ेद और जो लाल रक्त कणिकाएँ होती हैं, जैसे प्लेटलेट्स होते हैं, उनकी मात्रा भी बढ़ती है और ये हमारे मस्तिष्क में ऑक्सीजन की मात्रा को बढ़ाने में भी सहायक होते हैं। उच्च रक्तचाप के जो रोगी होते हैं उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, ये उच्च रक्तचाप को नियंत्रण करता है। विटामिन ए के कारण रक्त धमनियाँ मजबूत हो जाती हैं। शरीर में नई कोशिकाओं के निर्मित होने से रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ जाती है तथा साथ ही कोशिकाओं को भी ताकत मिलती है। अगले पॉइंट की हम बात करें तो पेशाब की मात्रा कम होना, पेशाब में कुछ बाधा होना, इस तरह के अगर विकार किसी को आ रहे हैं तो aloe vera उन लोगों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। जिन रोगों, रोगियों को गुर्दे की समस्या होती है, गुर्दे निष्क्रिय हो रहे होते हैं, उनके लिए भी ये बहुत ज़्यादा वर्किंग है। aloe vera लीवर इन्फेक्शन के लिए, लीवर की सूजन को कम करने के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ये यकृत की प्रणाली को भी सुधारता है और बहुत ज़्यादा मात्रा में पेशाब पेट में भर जाने की जो कंडीशन होती है, इसमें आपको विषनाशक का के रूप में भी ये काम करता है। जैसे aloe vera का जो पल्प होता है वो पेट के अल्सर को ख़त्म करने के लिए, रोकथाम करने के लिए फ़ायदेमंद होता है। इसके साथ ये सोराइसिस एक्जिमा में भी काम आता है। aloe vera एलर्जी और कीटाणुओं के कारण होने वाली खुजली, सोराइसिस है आपका, एक्जिमा है, माइक्रोसिस है, फीवर बैसिलस है, इस तरह की जो प्रॉब्लम आती है उनके लिए भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो इस तरीके से ये हम हमने आपको 10 पॉइंट बताए कि किन किन चीज़ों में फ़ायदेमंद है। बाकी aloe vera बहुत सारी और भी चीज़ों में फ़ायदेमंद है। इसके लेने का सिंपल सा तरीका है कि 30 एम एल सुबह, 30 एम एल शाम, यानी कि टोटली 60 एम एल आप सुबह शाम इसको सेवन करते हैं तो तमाम तरह की समस्याएं आपको नहीं होती हैं। तो दोस्तों aloevera juice के बारे में इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स से ज़रूर बताइएगा। अगर आपको अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को इस वीडियो को ज़रूर फॉरवर्ड करिएगा। अगर आप चाहते हैं कि imc कंपनी का ये बारबेडेंसिस मिलर aloe vera आपको प्राप्त हो सके, आपको इसकी जानकारी नहीं है तो आप स्क्रीन पे एक नंबर दिखाई दे रहा है, उस नंबर पे आप कॉल करिएगा, वहाँ से आपको एक डिस्काउंट आईडी जनरेट कर दिया जाएगा और आप अपने एरिया में इस प्रोडक्ट को प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो के साथ। नमस्कार।